ये देखिए गाइस, यम्मी टेस्टी एकदम से Leftover दाल से हमने बनाया है नाश्ता, जो कि बहुत टेस्टी बहुत यम्मी है। इसमें आप काफ़ी वेजीज भी यूज़ कर सकते हैं, जो बच्चों को पसंद हो वो वेजीज, और बहुत टेस्टी बनेगा, बच्चे मांग मांग कर खाएंगे इसको। तो देखिए दाल खाना बहुत ज़रूरी है। तो चलिए देखिए बनाते हैं अपना पराठा। हेलो एवरीवन, आप सबका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Chhaya mishra में। गाइस आज हम बनाने जा रहे हैं Leftover दाल, यानी बची हुई दाल से नाश्ता, जो कि बहुत टेस्टी बहुत यम्मी होगा और बहुत हेल्दी भी होगा, क्योंकि दाल बच्चे नहीं खाते, इस तरह से खाएंगे। तो ये देखिए मिक्सी का जार ले लिया है, इसमें हम अपनी दाल को डाल देंगे, क्योंकि हमारी चने की दाल है तो इसको थोड़ा सा ग्राइंड कर लेंगे, जिससे कि दाल पता ना चले कि ये दाल है, इस वजह से। तो ये देखिए हो गया है। इसमें डालेंगे चावल का आटा, जो कि हम डालेंगे ढाई से तीन स्पून के करीब, नॉर्मल खाने वाली स्पून है इस वजह से। इसको हम फिर से मिक्सी के जार को मिक्सी में लगा करके इसको फेंट लेंगे। तो ये देखिए अभी हमें थिक लग रहा है, तो इसमें हम डालेंगे पानी। तो आवश्यकता के अनुसार पानी डालें। हमने हाफ कटोरी पानी ऐड किया है, क्योंकि हमें इसकी रनिंग कंसिस्टेंसी चाहिए, बहुत ज़्यादा थिक नहीं और बहुत ज़्यादा लिक्विडी नहीं, ऐसी हो कि मतलब स्पून से हम डालें तो ये जाके मर्ज हो जाए। ये देखिए इस तरह से, इस तरह से चाहिए हमको, इसका रिबन नहीं बनना चाहिए। अगर हम ऊपर से डाल रहे हैं तो नीचे चला जाए बस। तो ये कुछ वेजीज हम डालेंगे इसमें, प्याज, अदरक का टुकड़ा, हरी मिर्च, लहसुन, इसको हम चॉप कर लेंगे बारीक। और ये देखिए चॉप हो चुका है, तो इसमें हम ऐड कर देंगे। तो आप इसकी जगह पर शिमला मिर्च, बंद गोभी, जो भी सब्जियां डालना चाहें, जो बच्चे खाते हों आपके, गाजर, तो ये सब चीज़ें डाल सकते हैं। ये बहुत टेस्टी बहुत हेल्दी है, क्योंकि दाल है प्रोटीन, तो बच्चे ऐसे नहीं खाते नॉर्मली, तो ऐसे खा सकते हैं। तो आप ड्राई मसाले, हल्दी पाउडर कलर के लिए, लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर, हींग, चाट मसाला हम मिक्स कर देंगे। देखिए स्वाद अनुसार नमक, धनिया पत्ती। अब इसे हम बनाएंगे। तो ले लिया अपना ऑयल, तवे पे लगा लिया। ये हमारा तवा पराठे या फिर ऐसे ही चीले वगैरह बनाने के लिए रखा है ऐसा, तो आप ये गंदा मत समझें, क्योंकि नॉन स्टिक पैन है नहीं, तो हम ऑयल लगा करके इसको थोड़ी देर के लिए आंच पर रख देते हैं, जिसकी वजह से वो नॉन स्टिक वाला काम करने लगता है, इसी वजह से यह ऐसा है। तो ये देखिए एक लैडल भर के हमने डाल दिया, एक स्पून भर के, और इसको हम फैला देंगे।
इसका थोड़ा सा मोटा ही बनता है, ज़्यादा पतला नहीं बना सकते आप। अगर ज़्यादा पतला बनाएंगे तो चावल के आटे की वजह से ये टूट जाएगा। तो ये देखिए ढक कर एक मिनट के लिए पका लिया। तो ये देखिए अच्छे से हो गया है। तो इसको अब हम पलट कर पका लेंगे। ऑयल लगाया और पलट कर पका लेंगे। अगर गाइस आपके पास चावल का आटा नहीं है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप इसमें सिंपल आटा डाल सकते हैं। और अगर वो भी नहीं डालना चाहते तो आप बेसन भी ऐड कर सकते हैं, क्योंकि हमारी दाल में थोड़ी सी बाइंडिंग आ जाए। बाइंडिंग के लिए आप आटा, मैदा और बेसन ऐड कर सकते हैं। तो ये देखिए इस तरह से हम उलट पुलट के पका लेंगे तो काफ़ी यम्मी बन जाएगा। तो इसे देखिए अच्छे से पक चुका है। तो इसे अब हम रखेंगे। इसे जैम के साथ या फिर आप चाय के साथ या बच्चे जिसके साथ आप पसंद करें आप उसके साथ बच्चों को दे सकते हैं। काफ़ी हेल्दी होता है। तो ये देखिए इस तरह से हम उठा कर रख लेंगे। और इसी तरह से देखिए दूसरा भी हम दिखाते हैं। उसी तरह से ऑयल डाला और उसी तरह से एक स्पून भर के इस पर हम डाल देंगे और फैला देंगे। ये देखिए इस तरह से, और उस तरह से हम पलट करके सेंक सेंक लेंगे। तो ये बच्चों को बहुत पसंद आने वाला है। दाल नहीं आप खिला पाएंगे बच्चों को, मगर इस तरह से दाल का प्रयोग करके आप आसानी से बच्चों को दाल खिला सकते हैं। तो ये देखिए आज की हमारी ये रेसिपी कितने यम्मी, ऊपर से क्रिस्पी और अंदर से सॉफ्ट तो बन करके तैयार हैं। आप इसे पराठा भी बोल सकते हैं, दाल के पराठे, या फिर Chilla बोल सकते हैं। तो ये आज का नाश्ता हमारा, आप किसी भी टाइम खाएं, बहुत टेस्टी, बहुत यम्मी लगेगा। आ, आप अगर आपको ये हमारी वीडियो पसंद आई हो तो please like, subscribe and share. मिलते हैं नेक्स्ट डे नेक्स्ट रेसिपी के साथ, और आप लोग कमेंट करना ना भूलें।